डॉलर चने की आवक धीरे धीरे बढ़ने लगी है, जबकि demand लोकल के साथ ही निर्यातकों की भी कमजोर है। इससे इसके भाव में मंदी का माहौल बना हुआ है। कंटेनर में डॉलर चना 300 रुपये तक टूट चुका है। पिछले 4 दिनों में डॉलर चने के दाम करीब 500 रुपये तक टूटे हैं। व्यापारियों का कहना है कि इस बार डॉलर चने का उत्पादन पिछले साल से ज़्यादा होने की संभावना है और अभी तक मौसम अनुकूल होने से उत्पादकता भी अच्छी बताई गई है। मध्य प्रदेश की कई मंडियों में नए डॉलर चने की छुटपुट आवक शुरू हो गई है। अगले 10 से 15 दिनों में आवक का दबाव बढ़ने की उम्मीद है। ऐसे में आगे डॉलर चने की कीमतों में और मंदी की स्थिति बनती हुई दिखाई दे रही है। आपको बता दें, कंटेनर में डॉलर चना 40 से 42 14,100, 42 से 44 13,900, जबकि 44 से 46 13,700 और 58 से 60 12,200 और 60 से 62 12,100 और 62 से 64 12,000 रुपये प्रति क्विंटल पर बोला गया है। नई तुअर की आवक अपेक्षित नहीं हो रही है। वहीं तुअर दाल में उपभोक्ताओं की खरीदारी अच्छी रहने के कारण मिलर्स की तुअर में मांग जोरदार बनी हुई है, जिसके चलते तुअर की कीमतों में तेजी का माहौल बनता हुआ दिखाई दे रहा है। वहीं हफ्ते के आखिरी कारोबारी दिन शुक्रवार को तुअर में करीब 100 रुपये की तेजी दर्ज की गई। तुअर महाराष्ट्र सफेद 7200 से 7600, कर्नाटक तुअर 7500 से 7700, जबकि निमाड़ी तुअर 6000 से 7200 रुपये प्रति क्विंटल पर कारोबार करती दिखाई दी है। Bureau report, Market Times TV.